urdu novel daana pani किस्त नंबर एक। अलिफ अल्लाह चंबे दी बोटी मन विच मुर्शिद लाई हूँ। अलिफ अल्लाह चंबे दी बोटी मन विच मुर्शिद लाई हूँ। नफ़ी इस बात दा पानी मिलिया हर रग हर जाई हूँ। यानी अलिफ से अल्लाह का नाम शुरू होता है। मेरे मुर्शिद ने मेरे दिल में चंबेली यानी अल्लाह की मोहब्बत की कलम लगाई है। मैंने इस पौधे की नफ़ी इस बात के पानी से आबियारी की और इसकी खुशबू को अपने हर रगो रेशे में बसा लिया। गामू माशकी की बुलंद आवाज़ हर रोज़ की तरह इस सुबह भी झोंक जीवन की फ़ज़ाओं में दूर तक कोयल की कोक की तरह गूंज रही थी। वो हक बाहू का कलाम पढ़ना शुरू हुआ था। हर रोज़ की तरह फजर के बाद गांव के कुएं पर चरखी के साथ अपना मुश्क बांध कर कुएं में फेंकते हुए गामू बड़े जज्ब से वो कलाम हक बाहू शुरू कर देता था। वो कलाम था, पीर मिले ते पीर न जावे ओ पीर की करना हूँ। पीर मिले ते पीर न जावे ओ पीर की करना हूँ। जिस मुर्शिद थी रुश्द न होवे ओ मुर्शिद की करना हूँ। यानी पीर मिले और दर्द ना जाए ऐसे पीर को मत मानो। जिस मुर्शिद से रुश्द और अक्ल न मिले इस मुर्शिद को क्या करना। कुएं की चरखी गुर्र गुर्र के साथ घूमती जा रही थी और इस पर लपेटी रस्सी मुश्क के वज़न से खुलती जा रही थी और गामू चरखी को और तेज़ी से घुमाता और हज़रत सुल्तान हक बाहू का कलाम बड़े जज्ब से पढ़ता हुआ किसी और ही जहान में पहुंच जाता था। ना इसे कुरान आता था और ना हदीस, बस आता था तो बस हक बाहू का कलाम, वो भी जो इसने अपने बाप को सुन सुन कर रटा था। बचपन में कभी माँ बाप ने कुरानी कायदा पढ़ाया था और पहले सपारे से पहले ही बाप की मौत ने ग़ुलाम मोहम्मद के हाथ में सपारे की जगह पानी की मुश्क पकड़ा दी, वो जो उसके कद से भी बड़ी थी। और यूं ग़ुलाम मोहम्मद से वो गामू माशकी हो गया। ये काम उसने बड़ी खुशी खुशी अपने सर लिया था। वो जद्दी पुश्ती माशकी था। बाप दादा भी यही काम करते थे और उसे भी बाप के साथ बचपन से ही गांव के कुएं पर जा जा कर चरखी घुमाना और मुश्क भरना बड़ा अच्छा लगता था। पर उससे भी ज़्यादा मज़े का काम उस पानी के मुश्क से पूरे गांव के घरों के मटके और बर्तन भरना और फिर गलियों की सूखी मिट्टी पर पानी छिड़कना और सूखी मिट्टी का यूं नम होकर ज़मीन पर बैठ जाना जैसे वो उसके पानी के लिए ही तरसी हो।
गामू तीन साल की उम्र से बाप के साथ साथ सुबह सवेरे अपने नन्हे कदमों से किसी बड़े की तरह चलते हुए झोक जीवन के उन पचास साठ घरों के दरवाजे दरवाजे जाता था। उसका बाप पानी छिड़कता, हक बाहू का कलाम पढ़ता और वो कलाम नन्हे गुलाम मोहम्मद के जहन में जैसे नक्श हो गया हो। उसके बाप की लौक में हौक नहीं थी और गामू की आवाज़ में हौक ही हौक थी। जिस हादी थी नई हिदायत ओ हादी की करना हूँ, जिस हादी थी नई हिदायत ओ हादी की करना हूँ, मुर्शिद ऐन हयाती बाहू लू लू विच समाया हूँ। यानी जिस हादी से हिदायत न मिले उस हादी के पीछे चलने से क्या फ़ायदा। मुर्शिद तो वो है जो ऐन हयात हो, नस नस में समाया हो। मुश्क कुएं की तह में पानी से टकराई थी और चरखी घूमना रुक गई। हल्के अंधेरे में भी गामू को पता चल गया था कि मुश्क पानी से टकरा गई थी और अब पानी में डूबते हुए वो इस पानी को अपने अंदर समो रही थी। गामू कुएं के किनारे खड़ा बगैर देखे भी जैसे सब देख रहा था। कितनी देर में मुश्क पानी तक जाती है, फिर कितनी देर में पानी से भर जाती है और फिर कब वापस खींच लेनी थी। चरखी के गिर्द लिपटी बाकी मांदा रस्सी यकदम खुलकर तन गई और गामू को पता लग गया कि अब उसे मुश्क वापस खींच लेनी थी। कीती जान हवाले रब दे ऐसा इश्क कमाया हूँ, कीती जान रब दे हवाले ऐसा इश्क कमाया हूँ, मरन थी पहले मर गए बाहू ता मतलब नो पाया हूँ। यानी हमने ऐसा इश्क कमाया है कि हम अपनी जान सिर्फ रब के हवाले कर दी है, मरने से पहले ही जान जान आफरी के सुपुर्द कर दी है, तब कहीं जाकर मुराद पाई है। पौ फुट रही थी जब गामू मुश्क खींच रहा था और चरखी उसे गुरर गुरर की आवाज़ के साथ अब उल्टा घूमते हुए रस्सी को लपेट रही थी। जब तक मुश्क कुएं से बाहर आई, गांव के चंद आवारा कुत्ते हर रोज़ की तरह प्यास से हाँफते कांपते जुबानें निकालते हुए कुएं के पास जमा हो गए थे। वो गामू पर कभी नहीं भौंकते थे क्योंकि सुबह शाम वही था जो मुश्क कुएं से निकाल कर सबसे पहले कुएं के पास बने एक गड्ढे में उनके लिए पानी डालता था। वो कुत्ते गामू से भी पहले उस घड़े के गिर्द इकट्ठे हो गए थे। मुश्क से छलकता ठंडा पानी उस घड़े में गिरने लगा और तब तक गिरता ही गया जब तक आखिरी कुत्ता भी अपनी प्यास बुझाकर हट नहीं गया। ਜਾਂ ਤੂੰ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਕਾਸਾ ਦਿੱਤੜਾ ਤਾਂ ਵੀ ਬੇਪਰਵਾਹੀ ਹੂ, ਜਾਂ ਤੂੰ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਕਾਸਾ ਦਿੱਤੜਾ ਤਾਂ ਵੀ ਬੇਪਰਵਾਹੀ ਹੂ।
रातें जागियां की होया जे मुर्शिद जाग न लाई हूँ। यानी जब से मुर्शिद ने मेरे हाथ में तलब हक का कासा दिया है, तब से मैं दुनिया से बेपरवाह हो गया हूँ। रातें जागने से क्या होगा जब तक मुर्शिद दिल में तड़प न पैदा करेगा। झोक जीवन की सुबह और शाम गामू माशकी के पानी और हक बाहू के कलाम से होती थी। न मुश्क का पानी ख़त्म होता था और न गामू की आवाज़ का सोज़, न उसकी हौक। जो भी गामू को सुनता था बस सुनता ही रह जाता था। वो उस गांव का पाइड पाइपर था जो सुबह सवेरे पानी भरता, छिड़कता, प्यास बुझाता, पूरे गांव के चरन परन को अपने पीछे लगाए फिरता रहता था। गांव का पत्ता पत्ता, बूटा बूटा जैसे गामू की आवाज़, इसके पैरों की चाप और इसकी मुश्क से छलकते पानी की महक और मिठास को पहचानता था। वो कुत्ते कुएं पर गामू की मुश्क से पानी पीते, फिर गामू के साथ साथ पूरे गांव में तब तक घूमते फिरते जब तक गामू मुश्क भर भर के गांव की गलियों में फिरता रहता। और फिर जब वो अपने घर चला जाता तो वो भी लौट जाते और फिर शाम को फिर कुएं पर गामू के इंतज़ार में बैठे मिलते। गामू रास्ते में आने वाली हर मखलूक को पानी पिलाने खड़ा हो जाता था और कई बार गांव की औरतों की झिड़कियाँ सुनता, जिनके घर वो इसलिए देर से पहुंचता था क्योंकि उसकी मुश्क बार बार भर के ख़त्म हो जाती थी। पर गामू के माथे पर कभी भी बल न आया, उसके होंठों से कभी हंसी छूटी। छोटे कद का दुबला पतला मामूली सूरत का सांवला गामू पानी ढो ढो के उस गांव के लोगों का राजदां बन गया था। ऐसा राजदां जिससे पानी भरवाते पीते कोई भी कुछ भी पूछ लेता और कुछ भी कह देता। दिल के अंदर के राजों से लेकर जहन के पर्दों पर बनने वाली यादों तक गामू माशकी से किसी का कोई पर्दा नहीं था। दिल से किसी का क्या, पर वो वो झोक जीवन की रगों में पानी खून की तरह पहुंचाता। झोक जीवन का दिल ही तो था। कुएं से मुश्क उठाता और वो सबसे पहले गांव के कब्रिस्तान में कब्रें तर करने के लिए निकल जाता। हाँ, ये भी था कि उसने अपने बाप से सीखा था। अपने माँ बाप और रिश्तेदारों की कब्रों पर पानी छिड़कते छिड़कते गामू सारी ही कब्रों को तर करने लग जाता, क्योंकि गीली कब्रों के दरमियान सूखी कब्रें यूं गामू का मुंह चिढ़ाती थी जैसे उसने सबको पानी पिला दिया हो और किसी को छोड़ दिया हो। और गामू कहाँ किसी को छोड़ने वाला था। वो जिनके ख़ानदान वालों की कब्रें थी वो आए न आए गामू ज़रूर आता, कब्रें ठंडी करता, पूरे कब्रिस्तान में पानी छिड़क कर चला जाता और जहाँ जहाँ किसी ने कब्र पर परिंदों के लिए दाना पानी के प्याले रखे हुए वहाँ भी वो पानी भर जाता। वो कब्रिस्तान के बाद सीधा गांव की मस्जिद जाता, वहाँ घरे बढ़ता और खुशी से निहाल होता रहता था जैसे वो रब सोने के घर में पानी देने आया हो। गांव की उस कच्ची की मस्जिद में कोई नमाजी आता ना आता, गामू पानी डालने ज़रूर आता था। कब्रिस्तान में लगे मोतिया के पौधों से मोतियों के फूल तोड़कर वो मस्जिद के पानी के घरों के पास छोड़ जाता। किसी और ने मस्जिद में झाड़ू लगाया ना लगाया, वो झाड़ू लगाने खड़ा हो जाता और मस्जिद के बाद वो सबसे पहले गांव के चौधरियों की हवेली जाता था। बगदाद शहर दी की ये निशानी, उच्चियां लम्मियां चीरां हूँ। बगदाद शहर दी की ये निशानी, उच्चियां लम्मियां चीरां हूँ। तन मन मेरा पुर्जे पुर्जे, जीवें दर्जी दियां लीरां हूँ। बगदाद शहर की क्या निशानी है? फ़ख्र की राह में लगे गहरे ज़ख्म, इस राह में मेरा तन मन यूँ लीरो लीर हो चुका है जैसे दर्जी के किए हुए कपड़ों के टुकड़े। इस हवेली से गामू को दाने आते थे, वो दाने जिससे उसका घर का चूल्हा जलता था और उसके पेट का ईंधन भी। वो एहसान मंदी और तशक्कुर के लिए वहाँ पानी ही ला सकता था। इसके बावजूद कि हवेली में हैंड पंप भी लगा हुआ था और वहाँ पिछले अहाते में अपना कुआं भी था। इसके बावजूद कि हवेली में हैंड पंप भी लगा हुआ था और वहाँ पिछले अहाते में अपना कुआं भी था, उसे कभी किसी ने हवेली पानी लाने के लिए नहीं कहा था, पर गामू फिर भी वहाँ जाता और हवेली में वहीं से पानी ले लेकर अंदर बाहर छिड़कता फिरता और हक बाहू का कलाम पढ़ता जाता। कई बार चौधरी करामत उसे बिठाकर वो कलाम सुनने का कहते थे और जिस दिन वो चौधरी करामत को कलाम सुनाता उस दिन सुबह सवेरे ही जैसे उसका दामन दानों से भर जाता। वो गामू को कुछ न कुछ देकर ही रुखसत करते थे। गांव के माशकी के लिए कभी हवेली का दरवाज़ा बंद नहीं हुआ था। ये जैसे इसके काम और ओहदे की तकरीम थी। ਲੀਰਾਂ ਦੀ ਗਲ ਕਫਨੀ ਪਾ ਕੇ ਦਿਲ ਸਾਂ ਸੰਗ ਫ਼ਕੀਰਾ ਹੋ। ਲੀਰਾਂ ਦੀ ਗਲ ਕਫਨੀ ਪਾ ਕੇ ਦਿਲ ਸਾਂ ਸੰਗ ਫ਼ਕੀਰਾ ਹੋ। ਮੰਗ ਬਗਦਾਦ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਬਾਹੂ ਕਰਸਾਂ ਮੀਰਾਂ ਮੀਰਾਂ ਹੂੰ। यानी दिलो रूह के इन टुकड़ों का कफन पहनकर मैं बगदाद के फ़कीरों में मिल जाऊंगा और बगदाद शहर की गलियों में भीख मांगता फिरूंगा और उनका नाम बार बार पुकारूंगा। अंदर किसी कमरे में मर्दान खाने में जाने के लिए तैयार होते हुए चौधरी करामत के सीने पर गामू के कलाम ने जैसे सीने पर हाथ डाला था। चौधराइन को चार महीने हुए थे फोत हुए हुए और जब से वो गई थी चौधरी करामत का अंदर बाहर ही बदल कर रह गया था। गामू की आवाज़ उसको अंदर बाहर से यूं फरोल रही थी जैसे दानों को साफ करने के लिए उनमें हाथ फेरती किसी की उंगलियां।